साथ यो रिफ्यूजी का जीवन क्या होता बीना किसी कसूर के अपने घरों से निकाल देने का दर्द क्या होता है ये दिल्ली से बहतर कौन समझ सकता है यहां का कोई कौन ऐसा नहीं है जहां बट्वारे के बाद किसी रिफ्यूजी का बट्वारे से अल्पसंख्यक बने भारतिय का आंसू नगी राह हो सड़क पर हो रहा ये का बवाल उनके आंसू अका प्मान है या नहीं है उनके दर्द पे तेजाब शिड़कने वाला पाप है के नहीं है साथियों मैं फिर से स्पस्ट करना चाहता हूं किसी की भी नागरिक्ता छिनने के लिए नहीं ये नागरिक्ता देने के लिए है हमारे तील पडोसी देशों के वो अलपसंख्यक दौच्चाचार की वज़े से वहां से भाग कर भारत आने के लिए मजबूर हुए है उन्हें इस एक्ट पे कुछ मदद की गई है रायायत दी गई है कुछ डिल दी गई है और ये रियायत भी मोदी की सोच है सा मानने की जरूत नहीं है कि रातोरात मोदी को विचार आ गया इसलिए मोदी ने कर दी ऐसा नहीं है ये रियायत मातमा गांधी की भावना के ही अनुरूप है मातमा गांधी ने कहा था कम से कम ये लोग जो मातमा गांधी को ले करके देश पर बाते करते रहें और आज भी गांधी सरनेम का फाइदा उठाने की बाते करते हैं जरा वो कान खोल करके सुन लो गांधी जी ने कहा था मोधी को मानो या ना मानो अरे गांधी को तो मानो मात्मा गांधी ने कहा था मात्मा गांधी जी ने कहा था कि पाकिस्तान में रहने वाले हिंदू और सिंख साथियों को जब लगे कि उन्हें भारत आना चाहिए तो उनका स्वागत है ये मैं नहीं कह रहा हूँ पुझ्य मातमा गांधी कह रहे है भाईयों भानो ये छूटे रियायत तबकी भारत की सरकार के वादे के मताबिक है जो बटवारे के कारण उस समय अल्पसंख्यक बने करोड़ों भारतियों के साथ आज से सतर साल पहले जो वादा किया गया था उस वादे को हमने भार है जो बटवारे के वादे कारण भारत उस समय चक्वेट एक ड़हाता है